विश्वं दर्पण दृश्यमान नगरी तुल्यम निजांतर्गतं पश्यन्नात्मनि मायया बहिर्वोद्भूतं यथा निद्रया। यः साक्षात् कुरुते प्रबोध समये स्वात्मानम् एवाद्वयं तस्मै श्री गुरुमूर्तये नमः। इदं श्री दक्षिणामूर्तये। अशुभानि निराचष्टे तनोति शुभ संतितं स्मृतिमात्रेण यत् पुंसाम ब्रह्म तन्मंगलम परम। अतिकल्याणरूपत्वात् नितकल्याण संश्रयात् स्मर्तृणां वरदत्वाच ब्रह्म तन्मंगलम विदुः। ओम। पिछले वीडियो में हमने बताया था, कई वीडियो में ख्याति के वास्ते हम, ठीक है, कि सर्प जो रस्सी में सर्प की जो सत्ता है, ठीक है, उसमें ख्यातियों का वर्णन किया था। तो बड़ी बड़ी ख्यातियाँ जैसे असत ख्याति, सत ख्याति आदि हमने पिछले पिछले वाले वीडियोस में बताया था, ठीक है। तो उसमें बहुत लोगों ने बोला कि ये इसमें क्या है कि हम्म, रस्सी को सर्प जानना कौन सी बड़ी बात है। एक्चुअली प्रॉब्लम यह है कि लोगों ने लोगों ने पढ़ पढ़ा कर ऐसे जान लिया है। अब ये रस्सी की सत्ता व्यवहारिक है और सर्प की सत्ता प्रातिभाषिक है, ठीक है। ये रज्जु सर्प का इतना अधिक विचार हुआ है शास्त्र में, किसी भी दर्शन शास्त्र से अगर आप मान लो M A P H D करते हो व्यक्ति को, अगर हम छः महीने लगातार ये पढ़ाएं कि रज्जु सर्प का रहस्य क्या है, तो उसकी समझ में आना बहुत कठिन है, समझ गए। जो लोग केवल अज्ञान को ही परमात्मा पर आवरण मानते हैं, ये बड़ी अद्भुत चीज है, ठीक है। सांप है तब दिखता है, सांप नहीं है तब दिखता है, सांप मन में है तब दिखता है, सांप का होना ना होना अनिवर्चनीय है, ठीक है। ये जितनी ख्याति, आत्मख्याति, अनिवर्चनीय ख्याति, सतख्याति, असत ख्याति, अन्यथा ख्याति आदि पर बहुत बड़े बड़े ग्रंथ लिखे गए, बहुत विचार हुआ है, ठीक है। देखा है तो अज्ञान ही परमात्मा का आवरण है, कोई दूसरी जड़ वस्तु परमात्मा पर आवरण नहीं हो सकती। कोई शैतान आ गया, सचमुच कहीं परिच्छिन्नता आ गई, केवल अज्ञान, ये केवल अज्ञान न समझने से है। आत्मा और परमात्मा का भेद केवल अज्ञान से ही मालूम पड़ता है। चलिए बताते हैं। आप लोग जानते हो डॉक्टर संपूर्णानंद जी थे, हैं? वे बाद में यूपी के, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी बन गए थे। देखा, करपात्री जी उनको बोलते थे कांग्रेस में संस्कृत के ये बहुत एक ही पंडित हैं, बहुत बड़े। अब वो उनकी किताब, वो उन्होंने एक जगह लिखा है अपनी बुक में, वो बोलते हैं कि अनादि शब्द का क्या अर्थ होता है। उन्होंने लिखा, उन्होंने लिखा है <clears throat> बाबू संपूर्णानंद जी ने क्या लिखा था कि जो अनादि होता है उसको अनंत जरूर होना चाहिए, <laughs> जिसकी आदि ना पकड़ी जाए उसका अंत भी नहीं पकड़ा जाएगा।
अब ये जैसे बीज पहले की वृक्ष, अब अगर मान लो वो बोलते कि पहले बीज या वृक्ष, अब कहो कि इसका आदि हम नहीं पकड़ सकते तो बोले कि उसका अंत भी नहीं पकड़ सकते, लेकिन इसका अंत तो अभी कर दें, उस बीज को जला दीजिए आप। बीज को परंपरा से अनादि माना, मानना पड़ेगा, ठीक है, पर आग में जला दो तो वो जल जाएगा। ये जीवत्व और जगत तो की शुरुआत बुद्धि में नहीं आती है। क्यों नहीं आती? क्योंकि काल ही अनादि है। काल ही शुरू शुरू कब हुई? काल की शुरुआत कब हुई? इसलिए बहुत सी वस्तुएँ ऐसी हैं जो काल की धारा में बहती चली आ रही हैं, उनकी आदि भी होती नहीं, परंतु उनके बीज की जो परंपरा है उसे आग में जलाया जा सकता है, ठीक है। इस तो ये जो संपूर्णानंद जी क्या पढ़ के इन्होंने मतलब इस चीज़ को जाना, अब वो क्योंकि अब पढ़ के विद्वान तो बन गए, हमने कई बार बोला, लेकिन वो इस अर्थ को नहीं पकड़ पाए। वो बोलते हैं कि जो अनादि है वो अनंत, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि जो अनादि वो अनंत हो। हम ये, ये बात इसलिए बता रहे हैं। चलिए इसके आगे हम वेदांत का अपना शुरू करते हैं। हमने पिछली बार बताया था, है ना, क्षेत्र क्षेत्रज्ञ प्रकृति पुरुष विवेक कर रहे थे, उसमें प्राण का, प्राण कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। प्राण, प्राण दस प्रकार के हैं, ठीक है। इनमें पंच प्राण मुख्य हैं, ठीक है। इनको मुख्य प्राण कहते हैं, पंच प्राण, ठीक है। पंच प्राण को मुख्य प्राण कहते हैं। ये कौन कौन से होते हैं? पहला, पहला है प्राण, ठीक है, अपान, दूसरा अपान, तीसरा समान, चौथा उदान और पांचवा व्यान, ठीक है। ये हो गए मुख्य प्राण। अब पांच उप प्राण हैं, क्या? नाग, कूर्म, क्रकल, देवदत्त और धनंजय। अब ये प्राणों के धर्म क्या हैं? हैं? प्राण के क्या धर्म? जैसे प्राण, प्राण क्या है? प्राण हृदय देश में, स्थान कहाँ प्राण का? हृदय देश में महसूस होता है। अब ये सोचिए, अब रात दिन में जो श्वास प्रस, श्वास प्रश्वास की जो प्रक्रिया कितने बार होती है? 21,600 बार, मतलब 21,600 बार श्वास प्रश्वास की क्रिया होती रहती है, ठीक है। दूसरा है अपान। अपान ये कहाँ? इसका स्थान है गुदा। इसका काम क्या है? मल त्याग और आंतों की वायु का निष्कासन अपान द्वारा। अब आया समान तीसरा, भूख लगना, प्यास लगना, पाचन और पोषण, हम्म, इसका स्थान कहाँ है? नाभिदेश। अब चौथा उदान, जो हिचकी आती है, छींक आती है, स्वप्न और प्राणोत्क्रमण भी उदान के द्वारा होता है, इसका काम है। तो ये इसका हृदय के ऊपरी भाग में इसका निवास। अब दूसरा बयान, बयान कहाँ संधियों की व्यवस्था करता है, वो शरीर के सारे अंगों में रहकर संधियों की क्रिया की व्यवस्था करता है। इसका स्थान सारे शरीर में इस तरीके ये व्याप्त रहता है, ठीक है। अब ये आकाश की, अब ये सब चीज़ें हैं। अब कर्मेंद्रियां जो हैं वो ज्ञानेंद्रियों की पूरक हैं, ठीक है। कर्मेंद्रियां क्या हैं? ज्ञानेंद्रियों की पूरक होती हैं। जैसे अब पांच कर्मेंद्रियां पांच ज्ञानेंद्रियां बताई थी हमने, नहीं बताई? बताई थी हमने। पांच कर्म ज्ञानेंद्रियां पांच हैं, क्या है ज्ञानेंद्रियां पांच? कौन कौन सी? श्रोत्र, त्वचा, चक्षु, रसना, प्राण। और पांच ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रियां हैं। वाक, पाणी माने मतलब हाथ, पाद, उपस्थ, पायु माने गुदा, ठीक है। ये पांच कर, कर्मेंद्रियां हैं। तो कर्मेंद्रियां ज्ञानेंद्रियों की पूरक हैं। कैसे? कान शब्द सुनना चाहता है, वाक शब्द बोलता है, दोनों में आकाश का तन्मात्र है, है कि नहीं? सुनना सत्व प्रधान है, समझ गए नहीं समझ गए? अब होता क्या इसमें आकाश की रज, र, जो आकाश है वो क्या करता है? हुँ? अब इसमें आकाश के समान, आकाश के, आकाश के तामस तन्मात्र का परिणाम, कान और जिह्वा का जो स्थूल रूप है वो आकाश के तामस, अब ये हम चलो बता देते हैं, जो आकाश का आप चलिए थी, आकाश की जो राजस तन्मात्र से वाक कर्मेंद्रिय जिसे शब्द बोलते हैं, और बयान, ठीक है, इनका जो है ये अब जो है ये, ये जो बयान नामक प्राण बनता है, ठीक है, इससे वो शरीर के सब अंगों में रहकर संधियों की क्रिया की व्यवस्था करता है, ठीक, आकाश का काम। वायु क्या है? वायु की राजस तन्मात्र से पानी मतलब हाथ इंद्रिय जिसे आदान प्रदान का कर्म होता है, और समान नामक प्राण बनता है जिसका स्थान नाभिदेश है, ठीक है, वायु से। अब दूसरा तेज से क्या होता है? हुँ? तेज से पाद, पैर, कर्मेंद्रिय जिससे गमनागमन कर्म होता है, उदान वायु का निर्माण करता है ये, जो हृदय रूप में रहता है और हृदय के ऊपर भाग में विचरण करता है, ठीक है, ये हो गया। अब उसके बाद जल, जल की राजस तन्मात्र से क्या उपस्थ जननेंद्रिय और प्राण की रचना होती है। जननेंद्रिय से मूत्र त्याग एवं संतानोत्पत्ति कर्म होता है और प्राण हृदय में रहता है। पृथ्वी की राजस तन्मात्र से पायु गुदा कर्मेंद्रिय बनती है तथा मल त्याग और वायु निष्कासन रूप कर्म तथा अपान वायु का निर्माण होता है। इसके व्यापार का स्थान कहाँ है? गुदा है। अब ये जो कर्मेंद्रियां हैं ना, ये कर्मेंद्रियां ज्ञानेंद्रियों की पूरक होती हैं, ठीक है। कान शब्द सुनना चाहता है, वाक शब्द बोलना चाहता है, दोनों में आकाश का तन्मात्र है। सुनना सत्व प्रधान सोतेंद्रिय से होता है, बोलना रजस प्रधान वागेंद्रिय से होता है। कान और जिह्वा, जीभ को स्थूल रूप है वो आकाश के तामस तन्मात्र का परिणाम है। त्वगेंद्रिय त्वचा छूना चाहते हैं, ठीक है, आप तन्मनी त्वचा से क्या करते हैं, छूना चाहते हैं मान लीजिए हम, और हाथ पाणी इंद्रिय स्पर्श में सहायक है, दोनों में वायु तन्मात्र है तथा खाल और हाथ की स्थूल रचना वायु तत्व की तामस तन्मात्र का परिणाम है। नेत्र रूप देखना चाहते हैं, वहाँ पैर वहाँ तक ले जाते हैं, दोनों में अग्नि तन्मात्र है, उनकी स्थूल रचना अग्नि की तामस तन्मात्र का परिणाम है, ठीक है। रसना से रस ग्रहण और मूत्रेंद्री उपस्थ से मूत्रवीर विसर्जन दोनों में जल तन्मात्र है, उसकी स्थूल रचना कहाँ, जल के तामस तन्मात्र का परिमाण है, ठीक है। नासिका से गंध ज्ञान कहते हैं, गंध ज्ञान करते हैं कहीं नहीं करते हैं, तो गुदा वा, गुदा पायु अपान वायु का विसर्जन करती है, ठीक है। दोनों में पृथ्वी तत्व का तन्मात्र है और दोनों के जो स्थूल रूप पृथ्वी की तामस तन्मात्र का परिणाम है, ठीक है। ये दसों इंद्रियां मतलब पांच ज्ञानेंद्रियां और पांच कर्मेंद्रियां अपंचीकृत पंचभूतों से बनी हैं। यदि ज्ञानेंद्रियों उनके सात्विक तन्मात्राओं से बनी है ज्ञानेंद्रियां, और कर्मेंद्रियां उनके रजोगुणी तन्मात्राओं से, सत्वगुण ज्ञानात्मक है और रजोगुण क्रियात्मक, ठीक है। इंद्रियों के गोलक जो क्रिया स्थान है, स्थूल है, वे पंचभूतों के तमोगुणी तन्मात्राओं से बने हैं। अब सवाल इस बात की इंद्रियां स्थूल भूतों से नहीं बनी, ठीक है, इंद्रियां स्थूल भूतों से नहीं बनी, इसलिए सांख्य के मत से इंद्रियां पूरे शरीर में व्यापक रहती है। सांख्य के मत में उनके गोलक शरीर में किसी भी स्थान पर हो सकते हैं। दिखाई देने वाले गोलक इंद्रियों के कार्य करने के स्थान, मतलब ऑफिस, आप समझ लो ऑफिस है उनके कार्य करने के स्थान। ये संभव है कि कभी न, कभी कहीं कोई मनुष्य किसी प्रति, किसी प्रक्रिया विशेष से हाथ से देखने लगे या पैर से सूंघने लगे। चींटी नाक से देखती है और सर्प नेत्र से सुन सकता है। ये प्रचलित लोकोक्ति है। अब हम सबकी भी दो इंद्रियां रसना और वाक तो एक ही गोलक जिह्वा में कार्य करती ही है। प्राण, ठीक है, प्राण और रवि और सोम, ये ऋणात्मक धनात्मक विद्युत प्रवाह के रूप में सब इंद्रियों की शक्ति सहित पूरे शरीर में व्याप्त रहते हैं। इंद्रियां शरीर व्यापी हैं और गोलक परिच्छिन्न नहीं है, ठीक है, हमारा कहने मतलब। अब जो ये सूक्ष्म शरीर है, इसके परिणाम कैसे बनता है? इसके परिणाम में तीन मत हैं, ठीक है। ये सूक्ष्म शरीर बनता है, इसके परिणाम के सामने तीन मत हैं। पहला एक बोलते हैं अणु परिमाण, दूसरा मध्यम परिमाण और तीसरा विभु परिमाण, ठीक है, ये तीन है। अब इसमें अणु परिमाण क्या है? वैशेषिक, जो वैशेषिक लोग हैं, है ना, वो लोग जो है अणु परमाणु मानते हैं, मतलब अणु, अणु से बना, परमाणु एटम से, ठीक है। वैशेषिक आदि न्यायिक वैशेषिक अणु परिमाण मानते हैं, ठीक है, इसको सूक्ष्म शरीर का जो मन बना है। और विभु परिमाण मानते हैं योग, योग, योग दर्शन वो बोलता है कि मन व्यापक है, विभु है, ठीक है, ये मत है। और मध्यम परिणाम मतलब वेदांत, वेदांत अंतःकरण को मध्यम परिणाम अर्थात शरीर के शरीर में नख से शिखा तक व्याप्त मानता है, ठीक है। अब इंद्रियों, इंद्रियाँ जो हैं सूक्ष्म शरीर के अंतर्गत हैं, अतः वे सूक्ष्म शरीर के साथ व्यापक हैं, ठीक है। अब इंद्रिय, इंद्रिय को इंद्रिय क्यों कहते हैं? क्योंकि ये इंद्र की हैं, इंद्रस्य इति इंद्रियम, मतलब इंद्र श्रेष्ठ, इंद्र जुष्ट, इंद्र दत्त है इंद्रिया। इंद्र कर्म के देवता हैं, ठीक है। इंद्र किसके देवता हैं? कर्म के। हम्म? अब इंद्र कर्म के देवता हैं। इंद्रियों में विकास सभी प्राणियों में, ठीक है। अगर मान लो जो इंद्रियों में जो भी विकास होता है वो हो प्राणियों में एक, दो, तीन, चार, पाँच इंद्रियों का विकास देखा जाता है। ये सब कर्म भेद के कारण है। योग से छठी इंद्रिय का विकास भी मनुष्य में संभव माना जाता है, जिससे कि मानस प्रत्यक्ष होता है, परंतु वह इंद्रिय नैसर्गिक नहीं है, उसकी गिनती मन के अंतर्गत नहीं करनी चाहिए, ठीक है। मन की गिनती यद्यपि दस इंद्रियों से पृथक की है, तथापि दस इंद्रियों से निरपेक्ष होकर प्रत्यक्ष दर्शन का सामर्थ्य इसमें नहीं है। इंद्रियों से ज्ञान प्राप्त करके, धारण करके उसके संसार संस्कारानुसार ही मन कल्पना करता है, उस कल्पना के अनुसार ही मानस प्रत्यक्ष होता है। अतः इंद्रियातीत स्वतः सिद्ध वस्तु मन के द्वारा नहीं जानी जा सकती, ठीक है। अब मन के चार विभाग कर सकते हैं आप, प्रसिद्ध है ये, जैसे मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। अब चंचलता के कारण क्या होता है? चंचलता के कारण मन जो है क्या कर सकते हो, मन वायु तत्व का सात्विक तन्मात्र है, ठीक है। चंचलता कारण क्या, मन में वायु तत्व का सात्विक तन्मात्र है, और निश्चय अनिश्चय ज्ञान प्रकाश के कारण बुद्धि में अग्नि तत्व का सात्विक तन्मात्र है। समझिए इसको, समझ गए। और चिंतन, चिंतन में रत होने, रस रत होने के कारण चित्त में जल तत्व का सात्विक तन्मात्र है। चिंतन में क्या रस है, इसलिए चित्त में जल तत्व का सात्विक तन्मात्र है। अभिमान की कठोरता के कारण अहंकार में पृथ्वी तत्व का सात्विक तन्मात्र, समझ गए। आकाश का सात्विक तन्मात्र से उत्पन्न स्फुरण को पांचवां विभाग मानकर पंचीकरण की प्रक्रिया पूरी हो गई। अब जो हम पंचीकरण, ये पूरी हो गई, पूरा पंचीकरण की प्रक्रिया पूरी हो गई। स्फुरण का कार्य अंतर्ज्ञान मानते हैं कि नहीं मानते हैं, ठीक है। अब पंचभूत क्या है, आत्मा नहीं हो सकते क्योंकि ये पाँच हैं। आत्मा अनेक नहीं होता है, वो तो एक ही है। ज्ञेय होने के कारण भी आत्मा नहीं हो सकते क्योंकि आत्मा ज्ञाता है। इसलिए कहा गया है पंच महाभूतान्य आत्मा ना भवंती पंचत्वात ज्ञेयत्वात, मतलब ये जो है ज्ञेय होने के कारण भी ये आत्मा नहीं है, क्योंकि आत्मा ज्ञाता है। अब यदि ये कहो कि कि ये पंचभूतों का समूह ये आत्मा है तो वो भी नहीं हो सकता, समझ गए? समूह आत्मा नहीं हो सकता क्योंकि संघात है, हैं? तो किसी अन्य के लिए होता है। पंचभूतों से बना देह, पंचभूतों से बने विषय, पंचभूतों ग्रहण करने वाली इंद्रियाँ, पंचभूत पंचभूत गुणों की तन्मात जो तन्मात्राएँ हैं, ठीक है, सब मतलब संघातस्य परार्थ परार्थत्वात्, समझ गए? इसी प्रकार ये पंच तन्मात्राओं का संघात तथा मन, ये सब पंचभूतों के ही विस्तार तो हैं, ये महान भी हैं और भूत भी हैं, इसीलिए इनको महाभूत कहते हैं। महान भी हैं और भूत भी हैं। महान इसलिए कि बहुत व्यापक है और भूत इसलिए कि उत्पन्न हुए हैं, नहीं समझे? <laughs> अब इसमें जो न्याय, अब न्याय वैशेषिक के अनुसार जो द्रव्य है, गुण, द्रव्य, गुण और क्रिया के आश्रय का नाम है, ठीक है। गुण गुण क्रियाश्रय, गुण क्रियाश्रयत्व, गुण क्रियाश्रयत्वम द्रव्यत्वम, मतलब न्याय वैशेषिक के अनुसार द्रव्य गुण और क्रिया के आश्रय का नाम है, ठीक है। अर्थात शब्दादि गुण है और आकाश, जो आकाश आदि हैं उनके आश्रय द्रव्य हैं। सांख्य का कहना है कि शब्दादि तो विषयों से भी सूक्ष्म है, ठीक है, अतः वे द्रव्य के गुण नहीं है, वे तन्मात्र हैं जिनसे पंच महाभूत उत्पन्न होते हैं। तो ये, ये जो पंच महाभूत, ये तो पंच महाभूतों के महाभूत, जो महाभूत उनके द्रव्य, भूतों के द्रव्य के कारण है। वेदांत का कहना है कि जो शब्दादि मात्र इंद्रियक हैं, इंद्रियों से पृथक इनकी सत्ता ही नहीं है। अंतःकरण में प्रतिबिंबित होकर ही ये गुण, क्रिया और द्रव्य दिखते हैं, समझ गए? ये है। अब, अब, अब आगे हम बात करते हैं, चलिए पहले इंद्रियों के, अच्छा चलो देवताओं की बात करते हैं। इंद्रियों, मान लो इंद्रियों के देवता कौन है? कर्म इंद्रियों और अंतःकरण के देवता चलो बता देते हैं। जैसे वाक है, वाक, वाक का अधिदेव कौन है? वाक के देवता कौन है? अग्नि, ठीक है। पाणी, पाणी के देवता कौन है? इंद्र, पाणी माने हाथ, और पाद, पाद माने पाद चलने, उनके देवता कौन है? बोले उपेंद्र, अधिदेव, देवता में अधिदेव कौन है? उपेंद्र। उपस्थ के प्रजापति, और गुदा के यम। अच्छा, अब अंतःकरण के कौन? मन के कौन देवता है? बोले चंद्रमा। बुद्धि के देवता कौन है? बोले ब्रह्मा। और चित्त के देवता वसुदेव, नारायण। अहंकार के देवता रुद्र, अधिदेव, ठीक है। अब इसी प्रकार ज्ञानेंद्रियों की भांति इनकी, इनकी भी त्रिपुटियों को भी समझना चाहिए, ठीक है। पंचभूत महान क्यों हैं? महान इसलिए कहा जाता व्यापक हैं, और भूत इसलिए कि वो उत्पन्न हुए हैं। इन, इनका लय सुसुप्ति में देखा जाता था, ये उत्पन्न हुए हैं, ठीक है, इसलिए ये उत्पन्न हुए हैं, इसलिए इनको बोलते हैं। क्यों बोलते हैं कि भवंति इति भूतानि, जो हुए हैं, उत्पन्न हुए हैं, वो भूत हैं। अब चलिए हम समझेंगे ये अहंकार, महतत्व और अव्यक्त ये क्या है।
अब ये अहंकार क्या है? अहंकार, अहम, ठीक है, ये जो अहम और अहंकार दो अलग, अब अब इसमें चलिए हम बताते हैं। मान लीजिए पंचभूतों का जब कोई कार्य नहीं है तब विभिन्न अनुपातों से मिश्रित होकर देहाकृति कैसे धारण करते हैं ये लोग? इनको इस आकार में कौन एकत्र करता है? ये तत्व तो अहंकार है, ठीक है, इनको एक साथ एकत्र कौन करता है ये सारे भूतों को? इनको इस, वो तत्व है अहंकार। जैसे लौह चूर्ण में चुंबक डाल दो तो चुंबक के कण चुंबक में लपट जाते हैं ना कण, वैसे ही महाभूतों को देहाकार करने वाला जो चुंबक है उसका नाम है अहंकार, ठीक है। अब अब और आगे समझिए, जो अभी हम केवल अहंकार का वर्णन कर रहे हैं, ठीक है। अभी आगे अहंकार का मतलब जो अहम और एक है अहंकार, ये दोनों अलग-अलग वस्तु हैं। देखिए जो अहम और अहंकार एक ही नहीं, ज्यादातर लोग क्या समझते हैं अहम और अहंकार एक है, नहीं, अहंकार वो अहम है जो क्रियायुक्त है, कर्मजन्य है, कर्म का अभिमानी है, और जो कर्म संस्कारों को धारण करने वाला है, इसके व्यष्टि और समष्टि रूपों में भेद किया जाता है, ठीक है। अब इसका जो है, अब इसमें दो हैं, एक जो व्यष्टि अहंकार और एक है समष्टि अहंकार, ठीक है। जो व्यष्टि अहंकार है वो अंतःकरण का अंग है, और जो समष्टि अहंकार है वो पंचभूतों का कारण है। पंचभूत महा अहंकार से उत्पन्न होते हैं, पंच महाभूत अहंकार से उत्पन्न होते हैं और उसी में लीन होते हैं, किंतु अहंकार भी महतत्व का कार्य है, अतः उसी में लीन होता है, इसलिए ये भी क्षेत्र है, क्षेत्रज्ञ नहीं है, ठीक, अहंकार भी क्षेत्र है। अब ये क्रियाएं तो बहुत सारी होती हैं, है ना, क्रियाएं क्या बहुत होती हैं, ठीक है, हजारों क्रियाएं पुरुष पुरुष के लिए होती, पुरुष क्रिया के लिए नहीं होता। महाभूतों के लाखों क्रियाएं, लाखों लाखों क्रियाएं वस्तुएं बन रही हैं। इस क्रिया के मूल में कर्तृत्व शक्ति क्या है? बोले अहंकार। अहंकार के बिना क्रिया के द्वारा व्यवस्थित कर्म ही नहीं हो सकता, तो बुद्धि के बिना कर्ता का कर्म व्यवस्थित नहीं हो सकता, भले ही उसके पास क्रिया शक्ति हो, लेकिन बुद्धि होनी चाहिए। इसी प्रकार सृष्टि की इस क्रिया के मूल में जो कर्ता अहंकार है, ठीक है, उसका भी कारण क्या है? समष्टि बुद्धि, महतत्व। तो जो महतत्व है ये क्या है? महतत्व मीन्स समष्टि बुद्धि। महतत्व भी अव्यक्त मूल प्रकृति का कार्य आता, महतत्व भी क्षेत्र है, क्षेत्र क्षेत्रज्ञ नहीं है, समझ गए। अब ये जो अब इसमें महातत्व बुद्धि भी सदा क्रियाशील नहीं रहता। जो महातत्व है या समष्टि बुद्धि मान लो इसको, ये भी सदा क्रियाशील नहीं रहता। एक ऐसी अवस्था आती है जहां सब अव्यक्त हो जाते हैं, जैसे आपकी गाढ़ सुसुप्ति, ठीक है, जहां न काल का भान है, न बाह्य वस्तुओं का, वस्तुओं का, न देश का, कि मैं कहाँ हूँ, कहाँ, वहाँ कुछ भी स्फुरित नहीं होता, कुछ भी मालूम नहीं पड़ता। आप गाढ़ नींद में हैं, अपने पराये ये है वो, मैंने के, मैं के भेद के ज्ञान से अछूते रहते हैं हमेशा। ये अव्यक्त दशा है, ठीक है, इसको बोलते हैं अव्यक्त।
ठीक है, दूसरे क्षण, दूसरे ही क्षण आपको बोध होने लगता है कि मैं अमुक हूँ, ये हूँ, वो हूँ। ये अहंकार की दशा है। अब अगले शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध का ज्ञान जो प्रारंभ हुआ, ये पंचभूतों की तन्मात्राओं का उदय होने की अवस्था है। अव्यक्त भी क्षेत्र है, इसलिए कारण होने से, अज्ञान होने से अव्यक्त भी क्षेत्र है। ठीक है, अब वेदांत में जड़ से सृष्टि विस्तार नहीं मानते हैं, ठीक है, जैसे पहले बता चुके हैं, इसलिए अव्यक्त, महतत्व, अहंकार और पंच महाभूत इन आठों तत्वों को शुद्ध चैतन्य की उपाधि के रूप में स्वीकार करते हैं वेदांत में। ठीक है, शुद्ध चैतन्य का नाम ब्रह्म है, ये आठ ब्रह्म की उपाधि हैं, समझ गए। अव्यक्त, महतत्व, अहंकार और पंचमहाभूत ये आठों क्या है, ब्रह्म की उपाधि हैं। तो अहंकार की उपाधि से युक्त जो चेतन है उसे विश्व विराट कहते हैं। ठीक है, जड़ की दृष्टि से जो अहंकार है, चैतन्य की दृष्टि से वही विराट है। ये विराट स्थूल प्रकृति का भोक्ता है, इसका स्थान मनुष्य की जगत अवस्था है। ठीक है, अब इसमें दूसरे मतों का भी है, मान लीजिए, ठीक है। अब मान लीजिए जैसे न्याय और न्याय मत क्या मानता है, न्याय और वैशेषिक के अनुसार ये तो बता चुके हैं ना हम कि उसमें क्या है, ठीक है, वेदांत में। अब ये जो अव्यक्त क्या है, ठीक है, अव्यक्त, हम्म? अव्यक्त मतलब, अव्यक्त का मतलब होता है कि ये जो है, ये, अरे अब मूल प्रकृति क्या है, हम्म? मूल प्रकृति क्या है, अब हम बताते हैं अव्यक्त। ये जो अब महतत्व भी अव्यक्त मूल प्रकृति का कार्य है, अतः महतत्व भी क्षेत्र है, क्षेत्र नहीं, क्षेत्र क्षेत्र है, क्षेत्रज्ञ नहीं है, ये हम बता चुके हैं, ठीक है। अब ये बुद्धि, बुद्धि क्या है, बुद्धि महतत्व की उपाधि से युक्त जो चेतन है उसे तेजस हिरण्यगर्भ कहते हैं, ठीक है। इसको सूत्रात्मा भी कहते हैं। ये सूक्ष्म प्रकृति का भोक्ता है, इसका स्थान स्वप्न है, बुद्धि, ठीक है। यो अव्यक्त क्या है, अज्ञान या माया की उपाधि से युक्त जो चेतन है उसको प्राज्ञ ईश्वर कहते हैं। ये आनंद का भोक्ता है और इसका स्थान सुसुप्ति है, ठीक है। नियम क्या है, ये है कि ज्ञान का ज्ञान नहीं होता, ये नियम है। नियम क्या है कि जो ज्ञान है उसका ज्ञान नहीं होता, माने ज्ञान ज्ञेय नहीं हो सकता। जो ज्ञेय होता है वो जड़ होता है, जो ज्ञान है वो प्रकाश है और प्रकाश की अपेक्षा से प्रकाशक है। न्याय आदि में, न्याय दर्शन में क्या है, प्रतिभिज्ञा रूप में ज्ञान का ज्ञान होना मानते हैं, किंतु वेदांत में ये मत मान्य नहीं है। वेदांत के अनुसार ज्ञान केवल प्रकाशक है, प्रकाश्य नहीं है। इसका अर्थ है कि अहंकार, जो अहंकार में जो चैतन्य है, चैतन्य है विराट, मतलब महातत्व में जो चैतन्य है हिरण्यगर्भ, अहंकार में जो चैतन्य है उसको विराट बोल सकते हो, और जो महातत्व में चैतन्य है हिरण्यगर्भ है, और जो अव्यक्त में चैतन्य है ईश्वर है, वो एक ही है। मतलब विराट, हिरण्यगर्भ और ईश्वर एक ही है।
इस एक चैतन्य के ये ही औपाधिक नाम है, नाम भेद उपाधि भेद से ही हैं। चैतन्य एक ही है, वो एक एक चैतन्य ही क्षेत्रज्ञ है। अव्यक्त, महतत्व, अहंकार, पंचमहाभूत और उनका सारा विकार, ये जगत, ये देह सब क्षेत्र है, ठीक है। अब पुराणों में अहंकार के भी तीन भेद बताए गए पुराणों में, जैसे वैकारिक, तेजस और तामस। इनकी क्रियाएँ भी पृथक पृथक है। तामस अहंकार से पंच महाभूत, तेजस राजस अहंकार से प्राण, क्रिया शक्ति कर्मेंद्रियाँ, और वैकारिक मतलब सात्विक अहंकार से ज्ञानात्मक मनो ज्ञानेंद्रियों की उत्पत्ति हुई। ये पुराणों में है अलग अलग। ये सब परिवर्तनशील, और इनका कहने मतलब ये सारे परिवर्तनशील हैं और ज्ञेय भी हैं। अतः ये क्षेत्र हैं। हम इसलिए बार बार बोल रहे हैं क्षेत्र क्षेत्र का ज्ञान कराने के लिए हम ये सारी सारा हम आपको थोड़ा थोड़ा बताए दे रहे हैं। इसलिए ये इनमें से कोई या सब मिलकर भी न मैं हूँ और न ये मेरे हैं। बस देह न मैं हूँ न मेरा है। पृथ्वी तत्व जिसकी प्रधानता से स्थूल शरीर बनते हैं वो न मैं हूँ न मेरी है। पृथ्वी का गुणगंध मैं मैं हूँ न मेरी है। तो गंध तन्मात्रा से बनी नासिका न मैं हूँ न मेरी है। गंध की कल्पना करने वाला मन, गंध की कल्पना करने वाला मन न मैं हूं न मेरा। उस गंध के आन, से आनंद आया या अहंकार आया कि मैंने सुगंध इत्र बनाया है, जो भी सुगंध भोग, उस सुगंध की बुद्धि कि ये सुगंध है और सुगंध की बीजावस्था, ये सब या इनमें से कोई एक न मैं हूं न ये मेरे हैं। इसी प्रकार जल, अग्नि, वायु, आकाश तथा इनके गुण रसादि, इनकी इंद्रियाँ, मन, अहंकार, बुद्धि, अव्यक्त, ये सब न मैं हूँ और न मेरे हैं। यहाँ क्या, अब यहाँ तक क्या माया की चर्चा, अब देखिए माया की चर्चा नहीं हुई है, उसके दो भेद हैं, अविद्या और विद्या। अविद्या के कारण अपने ठसाठस भरे, अपने ठसाठस भरे अविनाशी परिपूर्ण अद्वितीय रूप में ये भेद सत्य प्रतीत हो रहे हैं। विद्या के कारण ये अपने स्वरूप में प्रतीत होते हुए भी मिथ्या प्रतीत होने लगते हैं। माया न क्षेत्र है न क्षेत्रज्ञ, दोनों से विलक्षण, दोनों के भेद में कल्पित हेतु है। ठीक है, अब दूसरा और भी आ, आम, और भी बन, आगे बता सकते हो क्षेत्र के, ठीक है, और भी अंग हो सकते हैं। क्षेत्र के सात और अंग बन, बना सकते हो। कैसे, कैसे सात अन्य अंग बन, इसके अलावा जैसे इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, संघात, चेतना और धृति, समझ गए, ये छह। अब क्या है, अब इच्छा, इच्छा, इच्छा क्या है, यहाँ इच्छा माने राग है, ठीक है, सुखानुशयी राग। पहले कोई वस्तु प्राप्त हुई, ठीक है, पहले कोई वस्तु प्राप्त हुई, जैसे पुरुष, स्त्री, धन आदि, उनके सुख के संस्कार से पाने की दोबारा इच्छा का नाम ही राग है। दूसरा द्वेष है, दुष् दुखानुशयी द्वेषा, मतलब जिससे हमें पहले दुख हुआ था, अब उसे हटा मिटा देने की इच्छा का नाम द्वेष है, ठीक है। सुख, तात्कालिक सुख कामना पूर्ति के बाद है, होने पर सुख के निमित्तक सुख है, लेकिन कामनाओं के अभाव, ठीक है, कामनाओं के अभाव में क्या होता है, कामना पूर्ति में मान लो कामनाओं के अभाव से उत्पन्न सुख को क्या बोलते हैं, निर्निमित्तक सुख कहते हैं। असल में सुख क्षेत्रज्ञ का स्वरूप है, क्षेत्रज्ञ में उसका औपाधिक आभास होता है। सुख स्वयं, सुख एवं दुख दोनों ज्ञेय हैं, इसलिए क्या है, क्षेत्र हैं, ठीक है। दुख, दुख सुख का प्रतियोगी दुख है, दुख सुख का प्रतियोगी दुख है, ठीक है। अतः सुख की परिभाषाओं से विपरीत दुख की परिभाषा बना लेनी चाहिए। उदाहरणार्थ, जिसमें अपनी इंद्रियाँ दूषित हो जाती उसे दुख कहते हैं। प्रतिकूलता का नाम दुख है। शांत चित्त में परमात्मा का प्रतिबिंबन सुख है और उद्वेलित चित्त में परमात्मा के प्रतिबिंब, प्रतिबिंबन, प्रतिबिंब का न पड़ना दुख है। सुख और दुख दोनों ही ज्ञेय अतः क्षेत्र हैं, ठीक है। चेतना, मन और बुद्धि और चित्त, मन बुद्धि और चित्त की शक्ति का नाम चेतना है। मूर्छित अवस्था में भी शरीर में चेतना रहती है। चेतना में भी संस्कार के योग से इच्छा, द्वेष, संकल्प आदि उठते हैं। चेतना ही अनुभव, अध्ययन एवं उपदेश के अनुसार निश्चयात्मिका बुद्धि का रूप धारण करती है। जब न संकल्प हो, न निश्चय हो, किंतु चेतना हो, तब उसका नाम चेतना होता है। और जब संकल्प विकल्प चलता है तब चेतना को ही मन कहते हैं। ये मन बुद्धि चेतना हमें ज्ञात होते हैं, अतः ये क्षेत्र हैं। धृति, शरीर में एक धारण शक्ति, धारणा शक्ति है, उसको धृति बोलते हैं। सुसुप्ति में यही शक्ति जीवन, रक्ताभिसरण, हृदय की धड़कन आदि को धारण करती। यह अंतःकरण में अहंकार है अथवा अहंकार की शक्ति है, इसी से कारण जीने की इच्छा बनी रहती है। टूटी हड्डी, कटे घाव आदि अपने आप इसी धृति के कारण ठीक हो जाते हैं, इसलिए धृति भी ज्ञेय होने के कारण क्षेत्र है। अब संघात, अनेक वस्तुओं के मेल से बनी वस्तु को संघात कहते हैं। ये प्रपंच और शरीर पंचभूतों का, पंच महाभूतों का संघात है। इंद्रियों, प्राणों, अंतःकरण, इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, चेतना, धृति, इस सबका संघात क्या है? शरीर। जब ये सब अलग-अलग क्षेत्र हैं तो इनको अगर मिला के क्षेत्र मतलब शरीर, ये क्षेत्र ही रहेंगे, शरीर भी क्षेत्र आता है। इन संघात, इन सबका संघात शरीर और संपूर्ण जगत क्षेत्र ही है। मैं ज्ञाता क्षेत्रज्ञ इनसे विलक्षण ज्ञान स्वरूप हूँ। हम्म, इसलिए कठोपनिषद श्रुति क्या बोलती? बोलती इंद्रियेभ्यः परा अर्थः अभि, अर्थेभ्यश्च परम मनः, मनसस्तु परा बुद्धिः, बुद्धेरात्मा महान परः, महता परम अव्यक्तम अव्यक्तात् पुरुषः परा, पुरुषान्न परम किंचित सा काष्ठा सा परा गति। कठोपनिषद मतलब इंद्रियों से परे तन्मात्र, उससे परे मन है, मन से परे बुद्धि, बुद्धि से परे अहंकार, अहंकार से परे महतत्व, महतत्व से परे अव्यक्त है, ये हुआ क्षेत्र। अब अव्यक्त से परे पुरुष, मतलब यह है क्षेत्रज्ञ, और पुरुष से परे कुछ नहीं है, पुरुष ही सूक्ष्मता की पराकाष्ठा है, पुरुष ही परम गति, मतलब क्षेत्रज्ञ ही ब्रह्म है। समझ में आया? <laughs> इसको आप बार-बार सुनिए, ठीक है, समझ में आ जाएगा। इसके आगे अब हम प्रकृति पुरुष, प्रकृति और पुरुष का विवेक अपने अगले वीडियो में बताएंगे। ओम शांति।